दिव्य लोग से कोई तुम्हे दुआ दे रहा है खुशियों का तरवाजा खुल चुका है मेरे प्रिये दिव्य आदमाओ तुम्हारी सभी प्राथनाएं सुईकार कर ली गई है मेरे बच्चे आज मैं तुम्हे एक कोणर रहस से बताने चा रहा हूँ आज का दिन तुम्हारे लिए बहुत शुप है कोई है जो तुम्हे तिव्य लोग से आशिरवाद भेज रहा है वह तुम्हारे जीवन को हमेशा बदलने के लिए एक प्यक्ति विशेश को भेजने की योजना बना रहा है कोई चमतकार के रूप में तुम्हारे जीवन में आने वाला है जिसके उपरांद तुम्हारा जीवन आशिश एवन अप्रतेशित चमतकारों से इस परकार भर जाएगा जिसकी तुमने कभी कल्पना भी नहीं की होगी मेरे प्रिये परमात्मा सदेव अपने संतान का हित ही चाता है इसके पीचे एक विशेश कारन है समय आ गया है जब तुम्हारे साथ कुछ विशेश घटनाए घटित होगी अभी से उस सुखत उर्जा का अनुभव करो क्योंकि तुम्हें बहुत जल्द वह सभी आशिरवाद मिलने वाले हैं जो तुम तक पहुँच नहीं रहे थे मेरे प्रीए बच्चे कोई है जो दिन रात तुम्हारे सुख की दुआएं करता है एक दिव्य स्वरूप महिला जो तुम्हारे बहुत करीब है और तुम्हारे पारे में सब कुछ जानती है उसका दिव्य आशिरवाद तुम पर बना है वह तुमसे पेहत प्रेम करती है इसलिए वह तिव्य लोग से तुम्हें कुछ कहना चाहती है वह तुम्हारी बटमान इस्तिती को देख कर भावक हो जाती है तुम्हें कश्ट और पीरा में देख कर स्वेम भी दुखी हो जाती है मेरे बच्चे वह तुम्हें दिव्य लोग से अपना आशिरवाद दे रही है जल्द ही तुम्हारे जीवन में उन्नती की परशा होगी तुम चिंता छोड़ दो क्योंकि उस दिव्य परिष्टे के आशिरवाद के कारण शेक्र ही तुम्हें सभी संकटों से मुक्ती मिलेगी तुम्हें धन्न का लाब होगा वह दिव्य परिष्टा तुम्हारे परिवार का ही एक पूर्वजे है जिसे हम एंचल भी कहते हैं अपने परिवार को वह उन्नती करता हुआ देखना चाहती है और इसके लिए आज तुम्हें एक विशेश अशिरवाद दे रही है तुम्हारे परिवार में चल्द ही उस सब का महौल सजेगा और धन्न को तुम आकरशित करोगे परमात्मा का आशिवाद निरंतर तुम्हारे उपर तुम्हारे परिवार के उपर अपना दिव्य परिष्टे ताकि तुम अपनी वर्तमान इस्तिती को सुधार सके और सुक से जीवन बिता सके मेरे प्रिये तुम अपनी बहुत सी परशानियों को जेल रहे हो आगे बढ़ने के लिए निरंतर संघर्षों को जेल रहे हो बार बार तुम्हें आसापलता मिल रही है अभी तुम्हें अपने पूर्वज के विशेश आशिरवाद की आवेशकता है इसलिए वहतेव्य फरिष्टे तुम्हें अपना आशिरवाद दे रहे है तुम चिंता मत करो, समय कभी भी किसी का भी एक जैसा नहीं रहा है तुम्हारा कठिन परिक्षम मुझसे छुपा नहीं है, मैं सब देख रहा हूँ शेगर ही तुम्हारा जीवन परिवर्दित होने वाला है आने वाला समय तुम्हारे जीलिये पहुती शुप पहुती शुप रहने वाला है तुम जैसा चाहोगे वैसा हो जाएगा और यहा सब तुम्हारे परिक्षम और परो के आशिरवात का ही पड़ी नाम होगा मेरे प्रिये किन्तु तुम्हे एक बात स्मरन रखना है कि तुम्हे परिक्षम भी करते रहना है ठक हार कर रुकना नहीं है क्योंकि तुम अपने मनसिल के बहुत नस्तीक हो शीक्र ही तुम्हे एक ऐसी खबर मिलेगी चो तुम्हारी उन्नती से जुरी होगी वहे खबर एक व्यक्ति लेकर आएगा और वही व्यक्ति आगे का मार्ग दिखाएगा कि तुम्हे आगे करना क्या है कौन सी कल्ती अभी तुम कर रहे हो दिप्य लोग से भेजे गए फरिष्टे तुमसे चल्दे ही संपर्क करेंगे वहे फरिष्टे तुम्हे समझाएंगे ताकि तुम्हारी मेहनत व्यर्थ ना हो स्वर्ख से जो दिव्य महिला तुम्हे आशिरवाद दे रही है उसके आशिरवाद के कारन ही शेग्र ही तुम्हारे जीवन में काया पलटो हो जाएगी और धीरे धीरे करके तुम्हारे सारे बिगड़े काम पढ़ने लगेंगे तुम्हारे जीवन में एक विशेश चमतकार होगा मेरे पच्चे मैं तो तुम्हें केवल आगे पढ़ते हुए देखना चाता हूँ अपने सभी चिन्ताओं को त्याग दो और अपने जीवन से बड़े लोगों का आशिरवाद लो तुम्हारा जीवन सकरातमक और चमतकारों से भड़ने बाला है सब कुछ बहुत ही अच्छा होगा मेरे प्रिये जीवन के कठिन अध्यान का समाप्त होने का समय बहुत ही नस्दीक आचुका है एक नई खुशियों से भड़ा नया अध्याई तुम्हारा पे सबी से इंतिजार कर रहा है तुम्हारे जीवन की सारी एक नया मोर लेगी जो बहुती सुन्दर और सुख में होगा मेरे बच्चे अभी से ऐसी इस्तिती नहीं आएगी जब तुम्मुश्किलों में होँगे और मैं तुम्हारा साथ छोड़ दूँ ऐसा कभी भी नहीं होगा तुम्हें केवल एक बात समझना होगा जब भी चीवन में कोई संकट आता है तो वहत तुम्हें मचपूत बनाने के लिए ही आता है ताकि तुम आने वाली चुनोतियों के लिए तयार हो सको मेरे प्रिये अब अतीत की सारी बातों को भूल कर एक नया अध्याय आरंभ करो मैं तुम्हारी पुरानी सभी कल्दियों को माफुत कर रहा हूँ और तुम्हें एक नई शुरुवात करने का अफसर प्रतान कर रहा हूँ तुम्हारे साथ देवदु स्वर्ग बास्यों का आशिरवाद है मेरा सने भड़ा प्यार और आशिरवाद तुम्हारे साथ है जीत तुम्हारी निश्चित ही होगी तुम्हारे साथ निश्चित है तुम्हारे स स्वर्ग तबलस्चित है अध्याओ क्या चुम्हारे साथ है